नमस्ते विद्याथी मित्रों, हुम मुकेश पटेल, तमारू स्वागत करूछूं, धोरण आठ, विशै विद्याथ, प्रक्राण, त्रोंड, संस्लेशित, रेशाओ अने प्लास्टिक, भाग 2 विद्याथी मित्रों, आपने भाग 1 नी अंदर, संस्लेशित, रेशाओ ना प्रकार नी अंदर, रेवन विशैनों अभ्यास कर्यों, हुवे, विजा संस्लेशित, रेशाओ नी अंदर वाद करिये, तो नाइलोन नाइलोन नी शरुवाद करिये, तो कोईपन प्रकाना कुद्रती, काचा, माल, वनस्पती जन्य के प्राणी जन्य ना उप्योग वगर, त्याने इस विशन 1901 रिस्म बनावाम आवेलू, तो नाइलोन डेशा इस विशन 1901 रिस्म तयार करेला, और ये सामथी बनावाम माटे ते, सव प्रथम संस्लेसित रिस्म एवो क्यावाय चे के, सव प्रथम सम्पून शंच्लेसित रिसा छे, नाइलोन कारण के ते, कुद्रती, काचा, माल, वगर, ये टले के, कोल्षा, पानी, तथा, हवानी मदती बनावामा आवेलू, हवे आज जे नाइलोन रेशा छे नाइलोन रेशा केवा प्रकार ना छे निया गुण धर्मों शू छे तेनी वाद करिये तो ते मजबूत स्थिती स्थापक अने हलका छे पहली बाबत नाइलोन रेशा ना गुण धर्मों नी वाद करिया छे प्यालो पॉइंट ते मजबूत स्थिती स्थापक औने हलका छे बिजो पॉइंट ते चमकदार छे त्रिजो पॉइंट ते सहलाई थी दोई सकाय ते वाचे तो आवी रिते आ नाइलोन रेशाना त्रोन गुण धर्मनी वाद करी प्यालो गुण धर्मा ते मजबूत स्थिती स्थापक औने हलका छे बिजा गुण धर्मनी वाद करी आपड़े ते चमकदार छे त्रिजा गुण धर्मनी वाद करी ते सहलाई थी दोई सकाय ते वाचे एना उप्योगों कि यां जो आ मड़े छे नाइलोन रेशाना त्यानी जो बाद करी आपड़े कार्ना सिट बेल्ट परदा नी बना वत्मा आ नाइलोन रेशाना उप्योग थाए ने त्या बिजो उप्योग कार्णा सीट बेल्ट तेमज पर्दानी बनावट्म एव प्रांथ एनो उप्योग त्रिजा उप्योग नी बाद करिये तो पैरा सूट अने परवता रोहक माटेना मजबुत दोडा बनावा माटे त्यानो उप्योग थाये छे तो आवी रिते नायलवन रेशा ना उप्योग फरी एकवार जोएलिये पैलो उप्योग मोजा दोडा तमबू दोद ब्रश्णी बनावट्म बिजो उप्योग कार्णा सीट बेल्ट परदानी बनावट्म त्रिजो उप्योग पैरा सूट अने परवता रोहक माटेना दोडा बनावट्म तो आना जे दोडा होई छे जे रिशा छे जैनके चे खूब मजबूत होई छे अने ए मजबूत होवाना कारणे एक एटला उप्योगी छे त्यानी आपड़े वाद करी तो आपड़े वाद करिए एक प्रयोग नी हवे ते पहला आपड़े नायलोनी मजबूताई नो एक बीजी बाबत मी वाद करी लिए तो तमने कईव छे ते प्रमाणे के नायलोननो तांतलों मतलब रेशो श्टिलना वायर करता पण मजबूत होई छे तो आटली मजबूताई आ नायलोनना रेशा नी जोवा मड़े छे तो तमने बतावी छे जो के नायलोनना रेशा नो उप्योग आवि रिते पेराशूट नी इंदर जे दोडाउ नी बनावट नी इंदर तेमज परवातारोहको जे दोडाउ नी उप्योग करे छे तेनी बनावट मा जोवा मड़तो होई छे तो अवे प्रयोगनी वाद करीश्व आपड़े, कपास, उन, रेशम औने नाइलोन रेशाओनी मजबूताई नक्की करतो प्रयोग, कोनी मजबूताई प्रमानमा वधारे होय छे, ते दर्शाओतो प्रयोग, तो मित्रो, साधन सामगरी तरीके सुजोशे तेनी वाद करीए, तो फर एक वार, प्याला हेतो बोली जोँछू, कपास, उन, रेशम औने नाइलोन रेशाओनी मजबूताई नक्की करवी, साधन, लोखणनू स्टेंड, हूक, पल्लू, वजन, दोरा, दोरा कउंसमा रेशाओ, जे आपड़े जुदा-जुदा वापरिये छे ते, एनी आ बात करवो तो आकृती तमारे आभी नथी दोर्वानी पन सराड दोर्वानी छे, एक स्टेंड दोर वाँ प्रमाने, तो आ, एक स्टेंड दोरी में तमने, आ, होक, और त्यां थी आवे रिते, अलग-अलग रेशाओनी दोरी, नीचे, पल्लु बतावे देश्व, आपड़े, तो आ पल्लु, आने एनी एंदर आ वजन्या, तो आने कैसो, स्टेंड, होक, कपास नी दोरी, कोई पन दोरी, आपड़े वारा परती कपास, उन, रेशम, नायलोन वगेरे लेवाना छे, वजन्या, आ जे छे ते पल्लु, तो आवे रिते आ तमारे आखुरती दोर्वाने चे, फूट पटी पैंसिल वड़े वियावस्तितीते, शरु बात करिये आपड़े, तो केभे रिते आ पद्धती चे ते अनी बात करिये आपड़े, तो पद्धतीनी सरु बात, पहलो मुद्धो अनी इंदर आकुरती तमारी सामे चेले तमने ख्यालावे पद्धतिमा पहलो पॉइंट कपास उन रेशम अने नाइलोन दरेक ना एक सर्खी लंबाई लगभग साइट सेंटिमीटर अने एक सर्खी जाड़ाई ना दोरा लो बिजो पॉइंट हुक वारू लोखन नू स्टेंड लो त्रिजो पॉइंट कपास ना साइट सेमी लंबाई ना दोरा ने मजबूत रिते लटके तेम स्टेंड साथे बादो चौथो पॉइंट दोरा ना मुक्त छेडे एक पल्लू बादो पॉइंट पल्ला में एक पचेक वजन उमेरता जाओ चठो पॉइंट जे वजन थी दोरो टूटे तेनी नोध लो आ वजन कपास ना दोरा नी मजबूताई दर्शाओ से साथम पॉइंट आ प्रवित्युनू पुण्डा वर्तन बाकी ना जे रेशाओ उन रेशाम अने नाइलोन वगेर ना दोरा लईने करो तो आवी रिते आ पज्जती थसे वित्याथी मित्रो हवे आव लोकन नी वाद करीशू आपड़े तो आव लोकन नी इंदर तमने दर्शाव विचे ते प्रमाण एक कौस्टक तयार करीशू जैनी इंदर क्रम दोरा नो अथातो रेशा नो प्रकार दोरो टोटवा माटे जरूरी कूल वजन एक कपास, बे उन, त्रोन रेशाम अने नाइलवन आ चार रेशाव अपड़े वाराफर्थी लिदेला छे माटे तो कपास नी इंदर जो वाद करीए तो एनी इंदर शू लखा से तो रेशामना दोरा करता ओच्छू एटले के रेसमना दोरा करता ओच्छा वजन मा कपास नो दोरो एटले कपास नी दोरी टूटी जाएचे उन्नी इंदर लखीशू आपने ओच्छा मा ओच्छू वजन रेसम मा लखीशू कपास ना दोरा करता वधारे महत्तम वजन तो आ रेसम नी इंदर कपास ना दोरा करता वधारे औने नाइलोन नी इंदर महत्तम वजन तो फर एक वार कपास सामे रेसम ना दोरा करता ओच्छू, उननी सामे ओच्छाम ओच्छू वजन रेसम सामे कपास ना दोरा करता वधारे औने नाइलोन सामे महत्तम वजन तो आनापती ख्याल आवी ग्यो के नाइलोन ना रेशा आ बद्धा रेशावम सवती मजबूत छे तो नीणे लखीती सुनीणे दोराओनी मजबूताई चड़ता क्रम्म उन कपास रेशम नाइलोन तो आ प्रमाणे विद्याथी मित्रो आ प्रयोक जे मैं तमने समझायो ते प्रयोक प्तिम लख्वानों थसे हवविद्याथी मित्AR आपने 3066 रेशा प्येला वाद प्यारबात एक्रेरीक निवाद थसे तो प्येश्ट निवाद करीं आपने तो प्येश्ट ना रेशा एना गुण धर्मों निंदे जो वाद करिये तो पहली बाबत ए छे कि आ रेशा मा थी बनावेला कपड़ाम करचली पड़ती नथी एले अनो अर्थ ये थायो कि कापल जर्दी थी चोड़ाई जतू नथी बिजा पोईंट निवाद करिये एले बिजो गुण धर्मा दोवाम सरड रहे छे एले दोवो खुबज सरड पड़े छे त्रिजा गुण धर्मा निवाद करिये तो आ रेशा पाणी नुँ सोशन करता नथी त्ये थी त्याना बनावेला कपड़ा दोया पच्छी खुबज जडब थी सुकाई जता होई छे तो आ त्राण महत्वाना गुण धर्मो पोलेस्टर निएंदर जोवा मड़े छे टैरेली एक खुबज जानितु पोलेस्टर छे त्याना खुबज पात्रा रेशा बनावी शकाई छे के जेथी त्याने अन्य कोई पन तात्रानी माफग वनी शकाई छे तो आ आपड़े वाद करी पोलेस्टर रेशाओना गुण धर्मोनी वाद करी आगर जो वाद करी आपड़े पेट P.E.T. तो आए पोलेस्टर रेशाओना खुब जानितु श्वारूप छे के जैना उप्यो बाटलियो वाशाणो पात्री फिल्म वायरो त्यामज बीजी उप्योगी वस्तु बनावा माटे थाई छे तो आप्रमाणे पेट ना उप्योगोनी वाद करी आपड़े यानो उप्योग केन थाय छे ते तो बाटलियो वाशाणो पात्री फिल्म वायरो तत्या बीजी उप्योगी वस्तो नी बनावत मा पेट नो उप्योग थाय छे तो पैट ए पोलिष्टनु खुबज जानितु स्वरूप छे तो हवे अपने छेल्ले एव कई शका किये के पोलिष्टनना उप्योगों कया-कया थाया ते तो पैटनी इंदर जे उप्योगों आवया तीये तो लखी सुज आपने काये के पोली स्टानु ए 100 उपत छे आपणी जुड़ें, तो यहयों उप्योग कोंगी वीर पौल इस्टाना उप्योग पेली बाद, पहरवा ना कपडा बनावा माटे, बीजो पॉइंट बातली, पातली, फिल्म, बनावा माटे, तीज उप्योग, वायर तथा अन्य उप्योगी वस्त्तों बनाव माटे द्यानों उप्योग थाये, तो आवे रित आ पोलीस्टर ना उप्योग गोनी वाद करी, हावे पोलीस्टर विश्ट होड़ी बीजीमाहिति मेड़े विए, तो पोलीस्टर पोली स्टर, और अर्थ ए थायो, के त्यामा एस्टर नाम रसायनना पुण आपे छे द्यान राग्जो मित्रो एस्टर जे फड़ोने त्यानी सुगंद आपे छे तो आपड़े एनी वाद करी आगण वाद करी आपड़े पोलीकोट पोलीवूल तथा ट्यारीकोट जिवा नाम थी त्याना कपड़ापण वेचाता होई छे अने बे प्रकाना रेशाव मित्र करीने बनावामा आवे छे पोलीकोट नी जो वाद करी तो पोलीवूल नी वाद करी तो पोलीकोट अने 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 पोलीवूल नी वाद कर आवे रिते आपड़े वाद करी पोलेस्टनी वाद करी तो विद्याथी मित्रो आजे आपड़े पोलेस्टनी काम आटले पूरू करियू एले के भाग 2N नू काम आजे पूरू थायू और भाग 2N अंते आपड़े आजे जी अभ्यास करियो छे त्याना संदर्व में केटला आक सवालों अधिले इस ओमवर्क नी एंदर पांचमों सवाल नायलोन रेसाना गून धर्मों लखो पांचमो सवाल नायलोन रेशाना गुण धर्मों लखो पोली एस्टरना गुण धर्मो लखो आठमो सवाल पोली एस्टरना उप्योगो लखो नौमो सवाल छेल्लो प्रयोग कपास उन रेशाम औने नायलरान रेशाओनी मजबुताई नक्की करतो प्रयोग समझाओ तो मित्रो आजे आठले सुदी वधू अभ्यास आपने भाग त्रणमा करीशू आवजो विद्ध्याथी मित्रो